नमो वह। सर्वप्रथम मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ। बहुत दिनों से मैं कोई चलचित्र बना नहीं सका। इसका कारण था मेरे बालकों की अर्धवार्षिक परीक्षाएँ चल रही थीं और कुछ यात्रा का प्रसंग भी आ गया था। तो आज एक प्रश्न को लेते हैं। प्रश्न वैसे कुछ दिनों पहले मुझसे पूछा गया था। ये ट्विटर पर एक उपभोक्ता ने प्रश्न पूछा है। इन्होंने एक चित्र भेजा है जो मैं अभी आपके पटल पर आपको दर्शाऊँगा। वह चित्र है यह। यह गायत्री माता का चित्र है। बड़ा सुंदर चित्र है और चित्रकार के विषय में हम कुछ समय में चर्चा करेंगे। तो इन्होंने प्रश्न अंग्रेजी में भेजा है और ये एक अनामक ट्विटर उपभोक्ता हैं, तो मैं प्रयोक्ता हैं, तो मैं इनका यूज़र नेम नहीं लूँगा। इन्होंने पूछा है, good morning sir, I would I would greatly appreciate your guidance. I have observed that on top of goddess Gayatri paintings there is typically a dhyana shloka and it ends with one, signifying it as the first shloka. Could you kindly provide information about any other shlokas that follow this one? Thank you. तो आइए इस चित्र को ध्यान से देखते हैं। यह चित्र बनाया है इंद्र शर्मा ने। जैसा आप नीचे दाईं ओर हस्ताक्षर में देख रहे हैं, इंद्र शर्मा बहुत पहुँचे हुए कलाकार थे। इनकी एक कॉफ़ी टेबल बुक आती है इनके चित्रों की, जिसका नाम है in a world of gods and goddesses, in a world of gods and goddesses, the mystic art of Indra Sharma. यह पुस्तक मैंने कई लोगों को भेंट भी की है और उसका आवरण चित्र भी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यह है उस पुस्तक का आवरण चित्र। जैसा आप देख रहे हैं, इनमें अलग अलग रूपों के, अलग अलग देवी देवताओं के जो मुखाकृतियाँ दर्शाई हैं। इनमें सारे, केवल एक को छोड़कर सभी देवी देवता ऊपर की ओर देख रहे हैं। केवल श्रीनाथ जी की आंखें नीचे की ओर हैं, जो पुष्टि संप्रदाय में उनका अनुग्रह, उनकी कृपा दर्शाने के लिए नीचे की ओर चित्रित अथवा अंकित की जाती हैं। इंद्र शर्मा बहुत अच्छे चित्रकार थे। ऐसे ही एक अन्य चित्रकार हैं बीजी शर्मा, भंवरलाल गिरधारी लाल शर्मा, जिनके जिनकी हिंदू देवी देवताओं की के चित्र भी बहुत लोकप्रिय हैं और उदयपुर के ये थे। तो आइए चलते हैं इंद्र शर्मा द्वारा चित्रित इस चित्र पर। बहुत सुंदर चित्र बनाया है, पांच पंचमुखी पंचमुख विग्रह दर्शाया है गायत्री देवी का और इसके ऊपर एक सुंदर श्लोक लिखा है। लिखावट सुंदर है, परंतु बहुत बार ऐसा होता है जो किसी कला के एक क्षेत्र में, साहित्य, कला, संगीत के एक किसी एक क्षेत्र में पारंगत हो, उसकी गति अन्य क्षेत्रों में इतनी अधिक नहीं होती।
जो बहुत अच्छा चित्रकार है यह आवश्यक नहीं है वो संस्कृत का ज्ञाता हो, जो बहुत अच्छा संस्कृत जानने वाला है यह आवश्यक नहीं है वो संगीत अच्छा जानता हो। और अलग अलग विधाओं में पारंगत लोग तो बहुत विरल होते हैं। जैसे पश्चिमी जगत में लियोनार्डो दा विंची थे और भारतीय जगत में अंबिका दत्त व्यास थे उन्नीसवीं शताब्दी में। दौर्भाग्य का विषय है अंबिका दत्त व्यास का नाम भारत के ही लोग नहीं जानते, जो चतुरंग से लेकर संगीत से लेकर काव्य रचना से लेकर संस्कृत, ब्रज, अनेक भाषाओं का ज्ञान, यहाँ तक कि ताश खेलना, इन सब विधाओं में बहुत पारंगत थे। तो आइए अब इस चित्र पर आते हैं। चित्र के ऊपर जो श्लोक है इसे हम पढ़ने का प्रयास करते हैं। श्लोक में कुछ विस्तृत आकार में अब आपको दर्शा रहा हूँ। तो आइए श्लोक पढ़ें। मुक्ता विद्रुम हेम नील धवल, यह तो किसी पद्य की गति लग रही है। आ, यह तो शार्दूल विक्रीडित पद्य की गति लग रही है। सूर्याश्वैर्यदि सह सूर्याश्वैर्यदि मह सजौ सतत गा शार्दूल विक्रीडितम। एक चरण में उन्नीस अक्षर, बारह और सात के क्रम से बारहवें अक्षर के पश्चात यति, और जो गण संख्या है, गण का क्रम है, उस पर फिर फिर कभी हम चर्चा करेंगे। पर यह एक पद्य की गति लग रही है, तो आइए इसको इस लय में पढ़ने का प्रयास करते हैं। मुक्ता विद्रुम हेम नील धवल छायैर्मुखै स्वक्षणैः। यहाँ कुछ त्रुटि लग रही है। स्वक्षणैः क्या होता है? जब ट्विटर के प्रयोक्ता ने मुझे यह चित्र भेजा तब मैंने उनसे कहा कि इसमें कुछ त्रुटि लग रही है। स्वक्षणैः मैं देखता हूँ इसमें शुद्ध पाठ क्या है। और आगे चले। युक्तामिंदु कला निबद्ध रत्न, यहाँ तो कुछ गड़बड़ है, इधर तो लय ही टूट रही है शार्दूल विक्रीडित की, तो यहाँ कुछ अतिरिक्त आ गया ऐसा लगता है। युक्तामिंदु कला निबद्ध न युक्तामिंदु कला निबद्ध मुकुटाम, यह होना चाहिए, रत्न शब्द अतिरिक्त है। हम देखेंगे, पाठ मिलाएँगे, मूल पाठ क्या है, क्योंकि बारह अक्षर पूरे करने हो चरण में, तो युक्तामिंदु कला निबद्ध मुकुटाम यह तो पूरे हो जाते हैं। और शार्दूल विक्रीडित छंद की जो सूर्याश्वैर्यदि महसजौ सतत गा शार्दूल विक्रीडितम, यह लक्षण भी घट जाता है। तो यहाँ लगता है रत्न शब्द अतिरिक्त इंद्र शर्मा जी ने जोड़ दिया है और स्वक्षणैर लिखने में कुछ त्रुटि उन्होंने की है, ऐसा प्रतीत होता है। आइए हम देखेंगे। तो आगे चले। युक्तामिंदु कला निबद्ध मुकुटाम तत्वार्थ यर्णात्मिकाम तो उचित नहीं लग रहा, होना तो वर्णात्मिकाम चाहिए।
यर्णात्मिकाम, यर्ण यर्ण शब्द होता है संस्कृत में, हो सकता है संभव हो, पर वर्ण का ही यहाँ प्रसंग है तो वर्णात्मिकाम होना चाहिए। आइए तो तीसरी त्रुटि हमें मिली। आ, फिर आगे अगले में गायत्री वरदा, नहीं यहाँ तो द्वितीया होनी चाहिए ना, सब कुछ द्वितीया में चल रहा है। इंदुकला निबद्ध मुकुटाम तत्वार्थ वर्णात्मिकाम, तो यहाँ तो द्वितीया ही होनी चाहिए। आ, हो सकता है द्वितीया ही, हाँ जी <laughs> द्वितीया ही है, तो गायत्रीम होना चाहिए। गायत्रीं वरदा भयांकुशकशाम शुभ्रम कपालम गदाम शंखम चक्रम अघारविंद, नहीं नहीं अघारविंद कैसे हो गया, आगे तो पाप को कहते हैं, यहाँ तो अथारविंद होना चाहिए। तो हमें पांचवी त्रुटि मिली यहाँ इस श्लोक में। शंखम चक्रम अथारविंद ऐसा होना चाहिए। आइए देखेंगे आगे। शंखम चक्रमथारविंद युगलम हस्तैर्वहंतीं भजे, और आगे संख्या एक। और नीचे जैसा आप जानते हैं गायत्री मंत्र है जो इस चित्र में नीचे इंद्र शर्मा जी ने अपने हाथों से लिखा है। लिखावट बड़ी सुंदर है जैसा मैंने पहले कहा, पर इस श्लोक में पांच त्रुटियां हैं और यह श्लोक कहाँ से है, इसके आगे पीछे के श्लोक पद्य क्या हैं, इसको जानते हैं। वस्तुतः यह ध्यान श्लोक है गायत्री कवचम का, और ये गायत्री कवचम आता है देवी भागवत पुराण के द्वादश स्कंध में, बारहवें स्कंध में और तृतीय अध्याय में। तो देवी भागवत पुराण का बारहवां स्कंध और तृतीय अध्याय, इसी स्कंध के पांचवें अथवा छठे अध्याय में गायत्री सहस्त्रनाम स्तोत्र भी प्राप्त है जो बड़ा सुंदर है। तो आ, मेरे पास आ, मुद्रित प्रति है गीता प्रेस का संस्कृत मूल और हिंदी अनुवाद। तो यह है देवी भागवत पुराण का बारहवां स्कंध और उसमें तीसरा अध्याय, जिसमें पहले नारद श्री नारायण से प्रश्न करते हैं, मनुष्य किस प्रकार पापों से मुक्त हो सकता है, ये मुझे बताइए। किस प्रकार ब्रह्मरूपत्व प्राप्त कर सकता है, किस प्रकार उसका देह देवता रूप हो सकता है और मंत्र रूप हो सकता है। तो फिर नारायण कहते हैं गायत्री कवच नाम का एक परम गोपनीय उपाय है जिसके पाठ करने से मनुष्य पापों से मुक्त हो जाता है और स्वयं देवी रूप हो जाता है। तो फिर श्री नारायण गायत्री कवच के विषय में बताते हैं। इसके कौन ऋषि हैं? ब्रह्मा विष्णु तथा महेश इसके ऋषि हैं। ऋक यजुः साम अथा और अथर्व इसके छंद हैं और ब्रह्म स्वरूपिणी गायत्री इसकी देवता कही गई हैं।
आगे इस कवच के विषय में और जानकारी है और फिर आता है ध्यान श्लोक जो है दसवां श्लोक, तो बारह तीन दस। और यहाँ जैसा आप अपने पटल पर भी देखेंगे, अथ ध्यानम प्रवक्ष्यामि साधना साधकाभीष्टदायकम। अब मैं साधकों को अभीष्ट देने वाले ध्यान को कहूँगा और यह ध्यान श्लोक है मुक्ता विद्रुम हेमनील धवलच्छायैर्मुखैस्त्रीक्षणैः। तो वह त्र्यक्षणैः नहीं था अथवा स्वक्षणैः भी नहीं था, त्रीक्षणैः था। और त्रीक्षणैः का मुखैः का विशेषण है त्रि अर्थात तीन और ईक्षण अर्थात नेत्र, ईक्षते अनेन इत्तीक्षणम नेत्रम, और उसका बहुवचन में तृतीया विभक्ति में प्रयोग ईक्षणैः त्रीक्षणैः। मुक्ता विद्रुमहेमनीलधवलच्छायैर्मुखैस्त्रीक्षणैर्युक्तामिन्दुनिबद्धरत्नमुकुटां तत्त्वार्थवर्णात्मिकां। देखिए वही है युक्तामिन्दु निबद्ध रत्न मुकुटाम, इंदुकला नहीं है, नहीं तो छंद टूट जाएगा। तत्वार्थ वर्णात्मिकाम है, यर्णात्मिकाम नहीं है। फिर गायत्रीं वरदा भयांकुश कशाह, कशा है, कशाम भी नहीं है। और कशा, कशाह में वस्तुतः यहाँ समास है तो स्त्रीलिंग का बहुवचन द्वितीया है और गायत्री में भी द्वितीया। गायत्रीं वरदा भयांकुश कशाह शुभ्रम कपालम गुणम। यहाँ शुभ्रम कपालम गदाम था इंद्र शर्मा जी के श्लोक में, यहाँ गीता प्रेस के पाठ में गुणम है अर्थात रस्सी। और शंखम चक्रमथारविंद युगलम, भाई शंखम चक्रम अघारविंद युगलम नहीं, शंखम चक्रम, शंखम चक्रम अथ अरविंद युगलम, संधियों के अथवा वर्ण सम्मेलन होके शंखम चक्रम अथारविंद युगलम हस्तैर्वहंतीं भजे। तो आइए अब इसका अर्थ समझ लेते हैं। आ, बहुत समय ना बीत गया हो तो इसका अर्थ समझ लेते हैं जी। आ, तो यहाँ पहले मैं गीता प्रेस का ही अर्थ पढ़ देता हूँ। मोती, मूंगा, स्वर्ण, नील और धवल आभा वाले पांच मुखों, तीन नेत्रों तथा चंद्रकलायुक्त रत्न मुकुट को धारण करने वाली। अब यहाँ गीता प्रेस के भी अर्थ में कुछ छोटी त्रुटि है। वस्तुतः यहाँ त्रीक्षण ही जो है, त्रीक्षण ही, त्रीक्षण का अर्थ है तीन नेत्रों वाला, यहाँ मुख के लिए है। त्रीक्षण ही शब्द मुख ही का विशेषण है। तो वस्तुतः पांच मुख हैं और पांचों मुख त्रिनेत्र हैं। जैसा आप मुझे लगता है इस चित्र में देख भी पा रहे हैं, पांच मुख हैं और पांचों मुख के ललाट में एक नेत्र चित्रित है, तो पांचों मुख तीन नेत्र वाले हैं। तो अर्थ इसका ऐसे करना चाहिए, मोती, मूंगा, स्वर्ण, नील और धवल आभा वाले तीन नेत्रों सहित पांच मुखों से, अर्थात तीन तीन नेत्रों वाले पांच मुखों से चंद्रकलायुक्त रत्न मुकुट को धारण करने वाली। तो अर्थ में चंद्रकला कर दिया, हो सकता है इसी कारण से किसी ने मूल में भी इन इंदु कला कर दिया हो, वहाँ भाव हो सकता है इंदु कला का समझ कर किसी ने इंदु कला मूल में भी कर दिया हो। चंद्रकला युक्त रत्न मुकुट को धारण करने वाली को, ठीक है, मुकुटाम है ना, और तत्वार्थ वर्णात्मिकाम, तो यहाँ 24 अक्षरों से विभूषित अर्थात 24 वर्णों के रूप वाली, तत्वार्थ, तत्व अर्थात गायत्री मंत्र और उसके अर्थ को कहने वाले जो वर्ण हैं उनके स्वरूप वाली। और फिर आगे गायत्री, ऐसी गायत्री देवी को वरदा भयांकुश कशाह, तो वरदा भयांकुश कशाह का अर्थ किया है गीता प्रेस ने, वरद अभय मुद्रा, अंकुश चाबुक शुभ्र कपाल, और आगे शुभ्रम कपालम, रज्जु रस्सी, शंख चक्र तथा दो कमल पुष्प धारण करने वाली। वस्तुतः यहाँ वरद मुद्रा और अभय मुद्रा दो अलग अलग मुद्राएं हैं, जैसा आप इस चित्र में भी देख सकते हैं। अभय मुद्रा ये होती है और वरद मुद्रा ऐसे होती है, तो आप इस चित्र में वो देख सकते हैं। तो एक हाथ दस हाथ हैं, क्योंकि पांच मुख हैं तो दस हाथ हैं, और दस हाथों में क्या क्या धारण किया है, एक हाथ से वरद मुद्रा है, एक हाथ से अभय मुद्रा है, एक हाथ से अंकुश है, एक हाथ से कोड़ा चाबुक अथवा जिसे कशा कह लेते हैं वह है, एक हाथ में शुभ्र कपाल है, श्वेत वर्ण का कपाल है, एक हाथ में रज्जु है, गुण जिसे कहा गया है, एक हाथ में शंख है, एक हाथ में चक्र है, और अरविंद युगलम, दो कमल अर्थात एक एक हाथ में कमल, ऐसे दो कमल, दो हाथों में एक एक कमल धारण किया है। तो गिन लीजिए आप, वरद मुद्रा एक, अभय मुद्रा दो, अंकुश तीन, चाबुक चार, कपाल पांच, रस्सी छह, शंख सात, चक्र आठ और दो कमल पुष्प, तो दस, आठ और दो दस, तो दस हाथों की संगति पूरी बैठ गई जो इस चित्र में दर्शाई गई। हो सकता है इस चित्र में जो ध्यान श्लोक के वर्णन से में जो वर्णन है और इस चित्र में जो चित्रण है उसमें कुछ भेद हो। जैसे यहाँ हमें दो कमल नहीं दिख रहे हैं, यहाँ हमें एक परशु भी दिख रहा है और यहाँ हमें तीन हाथों में मुद्राएं दिख रही हैं। तो वस्तुतः यह जो ध्यान श्लोक है इसके इसके अनुरूप यह चित्र नहीं है, कुछ कुछ भेद है। तो वहाँ जैसे कवीनाम कामचार, वैसे चित्रकाराणाम कामचार, चित्रकर्ताओं का भी, चित्रकारों का भी कुछ कामचार कहीं होता है, कुछ उनकी स्वतंत्रता होती है। फिर आगे हस्तैर्वहंतीं भज, तो हाथों से धारण करने वाली हैं उनको मैं भजता हूँ, उनकी सेवा करता हूँ। तो यहाँ गीता प्रेस ने अर्थ किया, दो कमल पुष्प धारण करने वाली भगवती गायत्री का मैं ध्यान करता हूँ। तो यह था इस श्लोक का अर्थ। और आगे जो गायत्री कवच है मैंने आपको संकेत दे दिया है, यह देवीभागवतपुराण के द्वादश स्कंध के तृतीय अध्याय में है। बहुत सुंदर कवच है।
जैसे श्री राम रक्षा सूत्र है वैसे ही। तो इसका आप पाठ कर सकते हैं विशेषतः नवरात्र में। और इसमें गायत्री के चौबीसों अक्षरों से एक एक शरीर के अवयव की रक्षा की प्रार्थना है। और एक एक पद से भी एक एक शरीर के अवयव की प्रार्थना है। बहुत सुंदर कवच है, तो इसको आप जब यदि समय हो, अवसर हो तो अवश्य देखें। यह था आज का प्रश्न जो इन्होंने पूछा था एक अनामक ट्विटर प्रयोक्ता ने इस चित्र को लेकर, और उसका मेरा उत्तर। आशा है आपको अच्छा लगा होगा, आपको भाया होगा। आ, मैं प्रयास करूंगा अब से प्रतिदिन प्रतिदिन न हो पाए तो दो तीन दिन में एक ना एक चलचित्र अवश्य बनाऊं और यूट्यूब पर डालूं। तो अगली बार जब आ, हम मिलें तब तक के लिए आप सबको नमो वः और शारद नवरात्र की बहुत बहुत शुभकामनाएं।